नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अपन कर रहे थे कक्षा 12 जो मनोविज्ञान है उसका मॉडल पेपर। एक मॉडल पेपर दोस्तों कर लिया अपन ने, जिसमें मैंने बुद्धि और अभिक्षमता वाला जो पाठ है उसके 10 प्रश्न और आपकी थ्योरी समझाई थी। आज अपन दोस्तों 15 से 20 प्रश्न करेंगे और बुद्धि और अभिक्षमता वाला जो पूरा लेसन है उसका निचोड़ निकाल देंगे। तो देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है। निम्न में से किसने बुद्धि का बहुबुद्धि सिद्धांत दिया? थर्स्टन, गार्डनर, गिलफोर्ड या सभी ने? तो बताइए, तो इसका राइट आंसर आप बताइए कि किसने बुद्धि का बहुबुद्धि सिद्धांत दिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गार्डनर ने दिया था बुद्धि का बहुबुद्धि सिद्धांत। एक चलिए दोस्तों आपसे एक प्रश्न पूछ के जाता हूं, किसने मल्टी फैक्टर थ्योरी दी, किसने मल्टीपल थ्योरी दी, यानी बहुबुद्धि और बहुकारक। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, दूसरे व्यक्तियों के भावों, इच्छाओं, आवश्यकताओं को समझने की क्षमता कहलाती है। दूसरे व्यक्तियों के भावों, इच्छाओं, आवश्यकताओं को समझने की योग्यता कहलाती है। अंतरा व्यक्तिगत बुद्धि, अंतः व्यक्तिगत बुद्धि, दोनों या कोई नहीं। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर पहले बता देता हूं, फिर आपको मैं समझाऊंगा। ये अंतः व्यक्तिगत बुद्धि हो जाएगा इसका उत्तर। दूसरे व्यक्ति आ गया ना, तो दूसरे आते ही वहां अंत हो जाएगा। देखिए जहां पर लिखा आए intra, I N T R A, ये तो होती है व्यक्तिगत, ठीक है, यानी व्यक्तिगत का मतलब हो गया दोस्तों आत्मन बुद्धि। इसका संबंध आत्मन बुद्धि से होता है, इंट्रा से। जो इंट्रा है ना, I N T R A, intra का संबंध होता है आत्मन से, यानी इसके अंदर व्यक्ति खुद के भावों संवेगों को मॉनिटर करता है, उनमें विभेद करता है, उनको समायोजित करता है, ये सारी चीज़ें आती है। यानी जो खुद के संवेग है उनके ऊपर व्यक्ति है वो क्या करता है, उनको मॉनिटर करता है, विभेद करता है, उनके ऊपर कंट्रोल करता है। ये तो होता है इंट्रा। यहाँ खुद का नाम आ जाता ना कि खुद व्यक्ति खुद के भावों इच्छाओं को समझने की क्षमता क्या कहलाती है, तो इंट्रा। इंट्रा यानी अंतरा व्यक्तिगत बुद्धि। यदि यहाँ पर नाम आ जाए इंग्लिश के अंदर inter, I N T E R, inter नाम आ जाए ना, तो व्यक्तिगत अन्य हो जाएगी, अंतः व्यक्तिगत बुद्धि, यानी अंतः व्यक्तिगत अन्य बुद्धि हो जाएगा, यानी इंटर हो जाएगा। इंटर का मतलब है दूसरे व्यक्तियों के भावों, इच्छाओं, आवश्यकताओं को समझने की योग्यता। इसको पूरा बोलेंगे दोस्तों interpersonal other intelligence, interpersonal other intelligence, ठीक है। उसको बोलेंगे इंट्रा पर्सनल सेल्फ Intelligence, ठीक है।
अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, तैथिक आयु किसे कहते हैं? तैथिक आयु किसे कहते हैं? जन्म से आज तक की आयु, जन्म से मृत्यु तक की आयु, इसका संबंध मानसिक आयु से है, इनमें से कोई नहीं। तो तैथिक आयु कहते हैं दोस्तों जन्म से आज तक की आयु, यानी जो वास्तविक आयु है जन्म से लेकर आज तक, उसको बोलते हैं तैथिक आयु। ये काम है कहाँ पर ली जाती है दोस्तों? तो मानसिक आयु बट्टा वास्तविक आयु इंटू सौ, तो ये वहीं पर दोस्तों आपको मिलेगी तैथिक आयु। तैथिक आयु का संबंध वास्तविक आयु या जन्म से वर्तमान तक की जो आयु होती है उसे ही तैथिक आयु बोलते हैं, यानी क्रॉनिकल एज को ही तैथिक आयु बोलते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, बुद्धि लब्धि का संप्रत्यय किसने दिया? टर्मन, विलियम स्टर्न, गिलफोर्ड या टुकमैन? तो बुद्धि लब्धि का कॉन्सेप्ट है ये किसने दिया था? ऑप्शन आपको दिखा चुका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विलियम स्टर्न ने दिया था दोस्तों बुद्धि लब्धि का संप्रत्यय सबसे पहले 1912 के अंदर। उसके बाद आगे चलकर दोस्तों टर्मन ने इसके ऊपर काम किया था। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, मेयर तथा सेलोवी द्वारा बताई गई सांवेगिक बुद्धि की निम्न में से विशेषता नहीं है। तो देखिए, मेयर तथा सेलोवी के द्वारा बताई गई सांवेगिक बुद्धि की निम्न में से विशेषता नहीं है। पहली है संवेगों को प्रत्यक्ष करने की क्षमता बिल्कुल है, संवेगों के प्रति पहुंच बनाने की क्षमता बिल्कुल है, संवेगात्मक चिंतन की क्षमता बिल्कुल है, अपने तथा दूसरे के भावों को समझने की क्षमता ये नहीं है। ये तो दोस्तों गोलमेज ने कहा था। ठीक है, परिभाषा बता देता हूं दोस्तों। मेयर और सेलोवी की परिभाषा ये है कि संवेगों को प्रत्यक्ष करने की क्षमता, संवेग के प्रति पहुंच बनाने, उसे उत्पन्न करने की क्षमता ताकि चिंतन में मदद हो सके, संवेग एवं संवेगात्मक ज्ञान को समझा जा सके तथा संवेग को चिंतनशील ढंग से नियमित किया जा सके। तो ये ऊपर वाली तीन विशेषता है दोस्तों, ये तो है मेयर तथा सेलोवी की परिभाषा में। डेनियल गोलमैन ने दोस्तों इसकी परिभाषा कुछ अलग ढंग से दी थी। इन्होंने कहा था कि संवेगिक बुद्धि वह है जिसमें व्यक्ति दूसरों और स्वयं के भावों को पहचानता है और अपने आप को क्या करता है, अभिप्रेरित करता है और अपने संबंधों में संवेगों को प्रतिबंधित करता है। ये कही थी डेनियल गोलमैन ने बात, तो ये परिभाषा डेनियल गोलमैन की है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा, संवेगात्मक बुद्धि को पर्यावरणीय चुनौतियों के साथ किसने जोड़ा? संवेगात्मक बुद्धि को पर्यावरणीय चुनौतियों के साथ किसने जोड़ा? गोलमेज, मेयर, बोरोन या कोई नहीं? तो जल्दी से बताइए, संवेगात्मक बुद्धि को पर्यावरणीय चुनौतियों से किसने जोड़ा?
गोलमेज, मेयर, बोरोन या कोई नहीं? तो बोरऑन ने जोड़ा था दोस्तों। बोरऑन ने परिभाषा दी थी कि संवेगात्मक बुद्धि द्वारा वह क्षमता परिवर्तित होती है जिसके माध्यम से दिन प्रतिदिन के पर्यावरणीय चुनौतियों के साथ निपटा जाता है और जो व्यक्ति की जिंदगी में जिसमें पेशेवर तथा व्यक्तिगत व्यवसाय भी सम्मिलित हैं, सफलता प्राप्त करने में मदद करती है। यानी बोरऑन ने यह कहा था कि पर्यावरणीय जो चुनौतियां हैं उनसे निपटने में दोस्तों संवेगात्मक बुद्धि है वो हमारी क्या करती है, सहायता करती है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, व्यक्ति की सफलता में उसकी बुद्धि से कहीं अधिक योगदान उसकी संवेगिक बुद्धि का होता है, यह किसने कहा? गोलमेज, रेवेन, केटल या जेनसन? तो दोस्तों डेनियल गोलमैन महोदय ने कहा था कि व्यक्ति की सफलता के अंदर 20% तो उसकी आईक्यू का योगदान होता है और 80% योगदान होता है ईक्यू का, इमोशनल क्वोशेंट। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्न में से किसका संबंध निष्पादन सिद्धांत से है? तो बताइए, कोलमैन, गोलमैन, साइमन या वेस्लर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गोलमैन का। देखिए दोस्तों गोलमैन है, इन्होंने संवेगिक बुद्धि को बहुत ज़्यादा लोकप्रिय बनाया था और इन्होंने दोस्तों चार समूहों में विभाजित किया था एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से अलग करने वाले, यानी चार चीज़ें या चार विशेषताएं बताई थी। वो थी आत्म अवगतता यानी self awareness, self management, social awareness और सोशल स्किल। यानी चार चीज़ें हैं वो दो व्यक्तियों को एक दूसरे से अलग करती है। इन्होंने कहा था आत्म अवगतता, आत्म प्रबंधन, सामाजिक चेतना और सामाजिक कौशल। और जो सामाजिक कौशल है इसके अंदर दोस्तों इन्होंने नीचे स्पष्ट लाइन लिख रखी है पेज नंबर आठ कक्षा बारह मनोविज्ञान में कि गोलमैन ने अपने मॉडल को निष्पादन सिद्धांत थ्योरी ऑफ परफॉर्मेंस भी कहा है। अब पूरी थ्योरी तो मैं यहाँ नहीं बता सकता दोस्तों आपको। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, बुद्धि का पहला परीक्षण किसने बनाया? बुद्धि का पहला परीक्षण किसने बनाया? बिने, टर्मन, जेनसन या कोई नहीं? तो देखिए दोस्तों बुद्धि का पहला परीक्षण 1905 में बनाया था बिन्ने और साइमन ने। किसने? बिन्ने और साइमन ने बनाया था। आगे चलकर दोस्तों 1916 के अंदर इसके अंदर टर्मन ने महत्वपूर्ण संशोधन किया था।
अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। आर्मी अल्फा परीक्षण है, आर्मी अल्फा परीक्षण है। देखिए दोस्तों, अमेरिका में आर्मी की भर्ती की जा रही थी उस टाइम दोस्तों कुछ शाब्दिक परीक्षण, अशाब्दिक परीक्षण, सामूहिक, इस तरह से परीक्षण बनाए गए। मैंने आपको बस हिंट दी है, तो आपको बताना है आर-, आर्मी अल्फा परीक्षण है। सामूहिक अशाब्दिक, व्यक्तिगत अशाब्दिक, सामूहिक शाब्दिक, सामूहिक अशाब्दिक। शाब्दिक परीक्षण वो होता है दोस्तों जिसके निर्देशों और एकांशों दोनों में किसका प्रयोग होता है, भाषा का प्रयोग होता है, वो शाब्दिक होता है। अशाब्दिक परीक्षण वो होता है दोस्तों जिसके निर्देशों में भाषा का प्रयोग हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, लेकिन एकांशों में भाषा का प्रयोग बिल्कुल नहीं किया जाता है, वहाँ निष्पाद-, निष्पादन से संबंधित कार्य करवाया जाता है, यानी कौन कुछ न कुछ क्रियात्मक कार्य होता है। तो देखिए सामूहिक वो होता है जो एक ही समय के अंदर बहुत सारे लोगों पर अप्लाई किया जाए, वो सामूहिक होता है। एक ही समय में एक ही व्यक्ति पर अप्लाई किया जाए वो व्यक्तिगत होता है। तो बताइए आर्मी अल्फा परीक्षण कैसा परीक्षण है? तो देखिए दोस्तों आर्मी नाम आ गया ना तो आप समझ लो समूह है, और अल्फा यानी एल आ गया, एल मतलब क्या होता है, लर्निंग। क्या होता है, लर्निंग। तो शाब्दिक सामूहिक शाब्दिक परीक्षण है ये आर्मी अल्फा परीक्षण। अगर आर्मी बिट्टा परीक्षण आता ना तो आर्मी बिट्टा परीक्षण है वो सामूहिक अशाब्दिक परीक्षण है। क्या है, सामूहिक अशाब्दिक परीक्षण है। और आर्मी अल्फा परीक्षण आ गया ना, आर्मी अल्फा परीक्षण ये सामूहिक शाब्दिक परीक्षण है, ठीक है। और आर्मी बिट्टा परीक्षण है ना दोस्तों, क्रियात्मक अभाषाई अशाब्दिक सामूहिक परीक्षण भी बोल सकते हैं उसको। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, डीएटी में किसका मापन होता है, बुद्धि, सामयिक बुद्धि या अभिक्षमता? तो दोस्तों डीएटी आपको बता देता हूं, डीएटी, सुबह सुबह दोस्तों एलर्जी हो जाती है मेरे भयंकर। डीएटी यानी विभेद अभिक्षमता परीक्षण, डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट, डीएटी बोलते हैं दोस्तों इसको। तो एप्टीट्यूड नाम आ गया ना दोस्तों, तो एप्टीट्यूड का मतलब होता है अभिक्षमता। तो ये मापन करता है अभिक्षमता का, किसका, अभिक्षमता का मापन करता है डेट। डेट के बारे में आगे पूरी डिटेल बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि आगे प्रश्न है इससे संबंधित। देखिए डीएटी परीक्षण <clears throat> बनाया, डीएटी परीक्षण बनाया शिशोर, शिशोर वेसमैन, ये वैसे नहीं है दोस्तों, वेसमैन टाइप में मिस्टेक है, वेसमैन, सिसोर, वेसमैन दोनों टुकमैन। तो दोस्तों तीन व्यक्ति शामिल थे इसमें, एक तो थे बिनेट, एक सिसोर, एक वेसमैन। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोनों, यानी यहाँ पर बिनेट तो दे ही नहीं रखा, अगर बिनेट भी दिया रहता तो बिनेट भी होता। इन तीन लोगों ने दोस्तों डेट परीक्षण का निर्माण किया था। यह परीक्षण दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में बनाया गया। इसमें आठ उप परीक्षण होते हैं दोस्तों, कितने, आठ उप परीक्षण होते हैं।
जो शाब्दिक तर्कणा, संख्यात्मक अभिक्षमता, अमूर्त तर्कणा, यांत्रिक तर्कणा, इनसे संबंधित इसके अंदर दोस्तों उपपरीक्षण है, यानी वर्बल रीजनिंग, ठीक है, न्यूमेरिकल एबिलिटी, और इसके अलावा देखिए दोस्तों एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग, ठीक है, मैकेनिकल रीजनिंग, और इसके अलावा दोस्तों क्लेरिकल स्पीच और स्पेलिंग और लैंग्वेज से संबंधित दोस्तों इसके अंदर उपपरीक्षण होते हैं। यानी ये अभिक्षमता का मापन करता है कि व्यक्ति का एन ए कैसा है, यानी न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड कैसा है, एम ए कैसा है, यानी मैकेनिकल एप्टीट्यूड कैसा है, ठीक है, सी ए कैसा है, यानी क्लेरिकल एप्टीट्यूड कैसा है। इस तरह के दोस्तों इसके अंदर आठ उपपरीक्षण हैं। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, निम्न में से किस परीक्षण का उपयोग व्यावसायिक परामर्श के लिए किया जाता है? निम्न में से किस परीक्षण का उपयोग व्यावसायिक परामर्श के लिए किया जाता है? G A T B, G A T B यानी general aptitude test battery, G A T B. फिर है एफ ए सी टी यानी Flegan aptitude, Flegan aptitude classification test. अगला है दोस्तों D A T differential aptitude test. अगला है दोस्तों एम ए टी यानी मैकेनिकल एप्टीट्यूड टेस्ट। तो इनमें से किसका प्रयोग व्यावसायिक परामर्श के लिए किया जाता है? तो देखिए दोस्तों एफ ए सी टी है ना, जो फ्लेगन एप्टीट्यूड टेस्ट है, इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों व्यावसायिक परामर्श के लिए। इसके बारे में थोड़ा बता देता हूं दोस्तों। ये जो एफ ए सी टी है, फ्लेगन अभिक्षमता परीक्षण, फ्लेगन एप्टीट्यूड क्लासिफिकेशन टेस्ट, इसमें दोस्तों क्या होता है कि ये परीक्षण जो व्यावसायिक परामर्श है और कर्मचारी चयन है, इनके लिए दोस्तों महत्वपूर्ण होता है। इसके अंदर दोस्तों 21 व्यावसायिक अभिवृत्तियों को ये मापती है, यानी 21 तरह की जो व्यावसायिक स्किल है या अभिवृत्तियां हैं यानी एटीट्यूड है, उनका ये मापन करती है। इसके अंदर दोस्तों 19 तो वर्बल टेस्ट होते हैं। कितने? 19 वर्बल टेस्ट होते हैं। और इसके अलावा दोस्तों बाकी जो टेस्ट बच गए यानी तीन के लगभग, वो दोस्तों क्रियात्मक होते हैं। तो ये दोस्तों पूरा का पूरा फ्लेगन अभिक्षमता परीक्षण है और इसमें 30 मिनट का टाइम लगता है। जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट है दोस्तों, ये भी अभिक्षमता से संबंधित परीक्षण है। एम ए टी भी दोस्तों अभिक्षमता से संबंधित परीक्षण है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। यदि दोस्तों इनके बारे में डिटेल आपको पढ़नी है तो पेज नंबर 10 और 11 पर डिटेल दे रखी है। किसने कहा बुद्धि बिजली के समान है? रेवेंस, जेनसन, स्पीयरमैन, बिनेट। तो दोस्तों जेनसन ने कहा था कि बुद्धि बिजली के समान है। किसने? जेनसन। अगला प्रश्न, एक बालक की तैथिक आयु 10 वर्ष, मानसिक आयु 12 वर्ष है, तो बुद्धि लब्धि क्या होगी?
तो देखिए दोस्तों एम ए बट्टा सी ए इंटू सौ। अब ये बात क्या कर रहा है, बात ये कर रहा है कि एक बालक की मानसिक आयु बारह, वास्तविक आयु दस इंटू सौ कट गया, यानी उसकी बुद्धि लब्धि एक सौ बीस है। कितनी है? एक सौ बीस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सै। तो ये दोस्तों आज के महत्वपूर्ण प्रश्न थे। यदि दोस्तों आपको अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बारहवीं क्लास का जो पहला पार्ट है दोस्तों माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान का, वो कंप्लीट होता है। जब भी दोस्तों आगे टाइम मिलेगा तो नेक्स्ट चैप्टर है वो आपको करवा दिया जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यहाँ दोस्तों मेरा उद्देश्य सिर्फ ये था कि पेपर में एग्जामिनर है वो प्रश्न कैसे पूछ सकता है आपसे, डिटो परिभाषा नहीं पूछेगा, थोड़ा घुमाएगा। मैंने ही आपको कुछ न कुछ घुमाने की कोशिश की है। तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। पीछे वाला नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में पीछे वाला वीडियो पड़ा है, आप ज़रूर देखें।